दोस्तों, पठान जवान जैसी फिल्में कब आई और कब बैक टू बैक 2000 करोड़ कमाकर चली गई, शायद किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था। तब बॉलीवुड को जरूरत थी तो सिर्फ एक नाम याद आया था और अब फिर से बॉलीवुड को बचाने उसका बादशाह ही आएगा ना। फाइनली वो अच्छे दिन आएंगे जब हिंदी सिनेमा से साउथ वाले और अंग्रेज दोनों डर के भाग जाएंगे। किंग नाम तो सुना ही होगा, Shah Rukh Khan ने काफी सीरियसली ले लिया है अपने फैंस को और अब बारी हेटर्स की है उनको इसी नाम से बुलाने की। तो यार 2 नवंबर आने वाला है और जैसा आपको पता है Shah Rukh Khan के लिए सबसे ज्यादा अगर कुछ मैटर करता है तो वो है उनके फैंस, उनकी ऑडियंस। और इस वक्त ऑडियंस की सिर्फ एक डिमांड है, ये दिवाली किंग वाली। माने 2 नवंबर या फिर 1 नवंबर की रात ठीक 12 बजे Shah Rukh Khan का कमबैक अनाउंस कर दिया जाए। माने किंग का टीजर मांग रहे हैं लोग पूरे हक के साथ। एक्चुअली डंकी ने Shah Rukh Khan की सक्सेस हैट्रिक को पूरा होते होते अधूरा छोड़ दिया था, तो इस बार बारी किंग की है जिसको ऐसा धमाका करना पड़ेगा जिसके बाद बॉक्स ऑफिस पर ऐसा नंबर आए कि जवान और पठान दोनों का कलेक्शन आपस में जुड़ जाए। ये सब तो हो गई सपनों वाली बातें जिसको रोज हर एक Shah Rukh Khan फैंस देख रहा है, लेकिन रियलिटी में किंग को लेकर बहुत बड़ा पंगा हो गया है। दरअसल कुछ इंसाइडर्स होते हैं जो किसी भी खबर को ऑफिशियल होने से पहले जनता को सुनाकर एक्साइटेड कर देते हैं, हाइप बना देते हैं किसी फिल्म का। वो लोग इस बार खुद बुरी तरह कंफ्यूज हो गए हैं और इस कंफ्यूजन की वजह खुद Shah Rukh Khan की फिल्म किंग है जिसने हर किसी को धोखे में डाल दिया है। एक सेक्शन है जो साफ बोल रहा है कि 2 नवंबर को किंग का अनाउंसमेंट 100% आएगा। इवन रेड चिलीज के ऑफिस पर स्पेशल पोस्टर शूट भी किया गया है। कुछ लोगों ने तो यहां तक दावा कर दिया कि सिर्फ पोस्टर नहीं, अच्छा खासा वीडियो टीजर भी आएगा जिसमें Shah Rukh Khan को एज ए किंग प्रेजेंट किया जाएगा। तो दूसरी तरफ कुछ लोग लॉजिक ढूंढ रहे हैं, उनके हिसाब से किंग की रिलीज डेट ईद 2026 की है और अभी से फिल्म को अनाउंस करना माने हाइप को फालतू में वेस्ट करना। उनके हिसाब से किंग को ऑफिशियली अनाउंस किया जाएगा ईद 2025 पर, वो भी सलमान खान की फिल्म सिकंदर के साथ। थिएटर में एसआरके प्लस सलमान का कॉम्बो दिखाया जाएगा। वैसे झूठ नहीं बोलूंगा, ये वाली बात सोचने में थोड़ी ज्यादा कन्विंसिंग लग रही है क्योंकि एक साल पहले फिल्म को अनाउंस करना, वो भी टीजर के साथ धमाका कर देगा। बट एक तरफ मैं खुद Shah Rukh Khan का फैन हूं तो लालच मुझे भी है कि 2 नवंबर को चाहे पोस्टर ही क्यों ना हो, कुछ तो फिल्म से रिलेटेड आ जाए। और भैया फाइनली ऊपर वाले ने हम सबकी सुन ली है क्योंकि 2 नवंबर छोड़ो, आज के आज अभी के अभी किंग से Shah Rukh Khan का फाइनल लुक रिवील हो गया है। देखो, ऐसी खबरें काफी टाइम से मार्केट में घूम रही थीं कि अगर आपको जवान में विक्रम राठौर वाला कैरेक्टर पसंद आया तो किंग आपको जैकपॉट लगाने वाली है, क्योंकि फिल्म में Shah Rukh Khan एक सॉलिड पेपर लुक माने सफेद बाल और स्टाइलिश बियर्ड के साथ प्रेजेंट किए जाएंगे। विक्रम राठौर का भी बाप होगा ये कैरेक्टर। रईस एक अंडररेटेड फिल्म है, उसमें जो स्क्रीन प्रेजेंस था Shah Rukh Khan का वह लिटरली पठान जवान इन सबसे भी ज्यादा खतरनाक था। वैसे आपको पता ही होगा किंग में एसआरके एक डॉन बनने वाले हैं जो आगे चलकर सुहाना के गुरु बनेंगे और किसी तरीके का रिवेंज बदला लेने में उनकी हेल्प करेंगे। इनिशियली फिल्म सुहाना के लिए लिखी गई थी, बट बाद में एसआरके को कहानी इतनी पसंद आई कि सुजॉय घोष ने उनको कहानी का लीड कैरेक्टर बनाने का फैसला कर लिया। तो अब मुद्दे की बात, क्या हुआ ऐसा कि इंटरनेट पर लोग बोल रहे हैं कि 2 नवंबर से पहले ही King का लुक लीक हो गया। दरअसल कुछ फोटोज बाहर आए हैं। Shah Rukh Khan किसी स्पेशल इवेंट में अपने ब्रांड को प्रमोट करने गए थे, वहीं पर उनका वह सॉलिड पेपर लुक पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। इस लुक से इतना तो कंफर्म है कि इसका सीधा सीधा कनेक्शन King के साथ ही है और क्या पता चोरी चोरी चुपके चुपके फिल्म का पोस्टर शूट हो गया है। इस लुक में छुपा है दो नवंबर को होने वाले धमाके का, जिसका अंदाजा शायद कोई नहीं लगा रहा है। शेर आया, शेर आया और वाकई में आ जाए। सोच के देखो, उस टाइम बॉलीवुड का सबसे बड़ा क्लैश होने वाला है। साल की दो सबसे बड़ी फिल्म आपस में भिड़ने वाली है, आर पार की जंग लड़ी जाने वाली है। उस वक्त भी लोगों के बीच इस चीज का हाइप सबसे ज्यादा है कि Shah Rukh Khan की फिल्म अनाउंस होगी या नहीं। तो जब King खुद थिएटर्स में आएगा, बॉक्स ऑफिस का क्या हाल करके जाएगा। एंड फ्रैंकली बोलूं, ये लुक या फिर कुछ दिन पहले वाली फोटो अगर सच में King से जुड़ी हुई है तो बॉस ये कॉन्फिडेंस देखकर ऐसा लग रहा है कि ये बंदा पूरा इंडियन सिनेमा हिलाने वाला है। फिलहाल दो नवंबर का प्लान फिफ्टी फिफ्टी है, बट मुझे भरोसा है SRK fans को डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। कुछ तो कंटेंट जरूर आएगा जो ईद दो हज़ार छब्बीस का स्टेज सेट करके जाएगा।